पाकिस्तान तो G20 का मेंबर ही निये पाकिस्तान आपके पास कुछ है नहीं आप कहां से बैठ सेंगे ये चौधरी लोगों की मीटिंग हो रही है समझ रहे ना तो मैं आपकी वाशा में बोलूं तो यहां कम ही क्या करेंगे आप समझे चीछ को जो मेजर बेनेफिट होने वाल मानव, जीव जन्तु, एनिमल, प्लांट, माइक्र ओर्गैनिजम एंड देर इंटर कनेक्टनेश सब चीज पर है आप समझ रहे हैं सो लीडस डेक्लेरेशन होगा दे कंक्लूजन जो उसमें की है सब बाते की जाएंगे कैसे हम इंक्लूसिफ अपने पैसे का शक्ति का घ्य पूरी दुनिया के बड़े-बड़े लीडर्स जो है वो भारत की सरजमीन पर जो है वो अनकरीब लैंड करने वाले हैं जी ट्वंटी सब्मिट जो है वो देखने में आ रहे हैं क्या कहना चाहेंगे कितना बड़ा इवेंट है और कितना भारत इससे फाइदा लेने वाला ह है इसी इवेंट से देखे एवेंट तो बहुत बड़ा है इसमें तो कोई शक नहीं है तो यह आपको पता है कि जी ट्वंटी का मतलब है दुनिया देश बले जी ट्वंटी हो लेकिन यह डिपरेजन करते हैं 80% of the world wealth को आप समझ रहे हैं 20 country मिलकर के तो यह यहाँ पे decision जो यह decide करेंगे वही दुनिया का मुस्तजबिल होगा आप ऐसे समझ लें इसको ठीक है ना जो decisions यह लेंगे वह decision आपके और हमारे उपर लागो होंगे और important चीज यह कि इंदुस्तान अब उस decision making का part है G20 से पहले यह decision होते थे यूरोप के countries पे बैठके जब वो अकनी यहा तो उन्होंने वहां रेट क्लिफ कभी इंडिया नहीं आया उस ते जो है बाउंडिस खीच दी और आप पाकिस्तान में बिना आये हुए हम उस टेबल पे कभी थे ही नहीं हमारा उस टेबल पे पिछले जो 400 साल का है समय उसमें कोई हिस्सा नहीं था decision making कि दुनिया के यह जो आठ करोल लोग हैं यह विचारे कमजोर लोग हैं इनका decision मुसकर से 100 लोग करते हैं उनका मुस्तक्बिल का decision 100 लोग करते हैं जो decide कर दें हैं वह उनकी मुस्तक्बिल हो जाएं और वो decision अब इंडिया में हो रहा है या इंडिया में हो रहा है और essential पार्ट है कि अब उस decision making का इंडिया पार्ट है और एक महतोपूल पार्ट है चोटा मोटा पार्ट लिए निए अगर नहीं चाहेगा तो decision नहीं लिए जासे तो काइड किया जाएगा और इसके उपर ही होगा कि वाई कैसे आगे की जो वर्ल्ड ओर्डर है वो वो function करेगा बगार आप किसी भी वेस्ट वाले से पूछेंगे ना हली वो बोलता है कि 21st century and onwards यह इंडिया की से 800 साल आपने यह बहुत सुना हमने इंडिया पर हकूमत करी हमन अब कप कब ऑब बदल जो अब वक्त को थे वक्त करेंड के यह सारी तुनिया में इंडिया के पावर कहां से आता है कि यह दूनिया का सब्सक्राइट है और आने वाले समय में 20 साल ज्यादा दूर भी नहीं इंडिया चाइटा एमेरिका की जो है ट्री स्टी लार्ड जफे सारे के सारे पंदर पंदर ट्रियन डॉलर की उपर की एकनॉमी होगे तो आप सोचिए चाइना तो इट ड़संट गेट अलॉंग विद अमेरिका और इनिवन बट इंडिया अमेरिका को भी समय आ गया है कि आप यह सदी अमेरिक क्योंकि दुनिया को यह बताने वाले कि यह बेजों हो गया वर्लबैक हो गया मूडीज हो गया जितने भी उनके क्रेडिट ट्रेडिंग एजन्सीज हैं फिनांशल इवांकि है तो अगर तो अगर आप यह पता है कि बिना इंडिया क्या मुद्धा नहीं हो सकता है इंडिया इजड्य कुश लेकिन वेस्ट की जो वैल्यूज है वो इंडियन वैल्यूज से कोल आप वो करती है कोंसाइट करती है तो आप सोचें इंडिया और चाइना के एक्रामी जब क्लब हो जाएगी इंडिया और अमेरिका की तो चाइना के पास कोई अप्शिन नहींगा तो वह वहाँ भी आएगा. लोग यह नहीं कहते हैं यह चाइना की संचुरी है. याद रखिये. कोई नहीं कहता है. लोग कहते हैं इंडिया की संचुरी है. मैं आपको ऐसे सैक्लो स्टेट्मेंट दिखाते हैं. क्यों कहते हैं? सिर्फ एकनॉमिक डिवलप्मेंट ही सब कुछ नहीं होता. इंडिया के पास वो हिस्ट्री है, वो कल्चर है और वो फिलोसोफी है. दुनिया को वही लेके चल सकता है. चैना शिर्कत नहीं कर रहा, पाकिस्तान पी नहीं आ रहा. इतना सरदान हो पही है. पाकिस्तान तो G20 का मेंबर ही नहीं है, पाकिस्तान आपके पास कुछ है ही नहीं, आप कहां से बैठ जाएंगे. ये चौधरी लोगों की मीटिंग हो रही है, समझ रहे हैं, तो मैं आपकी वाशा में बोलूँ तो यहां कम ही क्या करेंगे, आप समझेए चीज को. पाकिस्तान को तो अब होश के नाखूल लेने पड़ेंगे. देखे, मैं अकसर सुनता हूँ आपके इंटेलेक्चुल्स को, वो टांजक्शन को कम्प्लीट नहीं करेंगे. आपका बड़ा-बड़ा इंटेलेक्चुल्स आता है, जो थोड़ा सा ज्यादा लिबरल भी है, पहले इंडिया को गाली देगा, फिर उसके बाद कहेंगा, वो इंडिया में पहले कम ही निकालेगा, उसके बाद की स्टेट्मेंट को क्वालिफाइगा, वो पुरे इंडिया अच्छी नहीं जानेगा, जो प्रेस रिलीज होगी, कि यह चिंपिंग इंसलिए नहीं आए, यह रीजर्न हो सकता है, हो सकता है कि इंडिया की जो G20 के अदिखस्ता एं उसको वो कम करना चाह रहे हो, चायना, ठीक टीकल पाकिस्तान की पाकिस्तान की होगा जब आपको इंडिया में कीडे निकालते रहेंगे, जब तक आप पाकिस्तान है जैसे कहीं कुछ एक वीडियो आगई हूआ उसलिए आमें चाहिए था, मतलब सिर्फ निगेटिट हो जोगे। इंडिया में मोदी जी मुसल्मानों को रोजगार दे रहे हैं उनको स्कॉलर्शिप दे रहे हैं उनको सबसे अधा घर मिला है वो सब नहीं आएगा आपके ठीक है न वो नहीं आएगा जो कि 90 परसेंट है जो टिप आफ आइस बर्ग जो आपको दिखाया था वो सचाई नहीं है लेकिन 90 परसेंट यह है कि उनके अब जैसे निगार शाजी जैसे लोग हो तो आइलाइट नहीं किया हो कि प्रचारित करो क्योंकि एक काउंटर बैलेंस होना चाहिए प्रपोगेंडा था लेकिन आप देखे हमारे प्रदार मंत्री ग्राव जो प्रदार मंत्री आवास जितना जादा हिंदू-मुस्लिम सबको मिला सारी मुसल्मानों ने उस पैसे से अपना घर बनाया जिनके बाद घर नहीं थे क्योंकि हम उसके बिना भारत डिवलप्त करेगा तो कोई भारत का डिवलप्त ना करें हम कैसे डिवलप्त हो जाहे वह कोई भी उसकी धार्मिकास तो यह तरह के निगेटिव चीजह हमेशा आपको दिखाई जाएंगी इंडिया के बारत यह है वो है चुक्कि वह आपको जस्टिफाइब करता है जो हुआ था पास्ट में वह किकवा है अगर मैं आपसे यह कहूं कि असान इल्फाज में यह बताएं कि मेजर जो बैनिफि सब्सक्राइब करने जा रहा है इससे जो मेजर बैनिफिट होने वाले हैं वह आपको जैसे इस बार का जो मोटू अजी 23 का जो भारत में दिया है वन एर्थ वन फैमिली वन फूचर ठीक है ना इस तीम और इस थीम के अंदर में जो है सिर्फ इंसान ही नहीं मानव, जीव जन्तु, एनिमल, प्लांट, माइक्रो अर्गैनिजम और इंटर कनेक्टनेस सब चीज पर है आप समझ दे हैं कैसे हम इंक्लूसिफ अपने पैसे का शक्ति का घ्यान का इस्तमाल करके बायो डाइवर्सिटी हो, मरीन लाइफ हो, हुमन लाइफ हो, सब को कैसे बहतर बना से यही फाइदा होने वाला है आप क्यों मिल रहे हैं क्यों बात कर में जा रहे हो वहाँ पर चुगलिया नहीं हो कैसा बढ़ाएंगे, सिर्फ मानव की बात नहीं हो रहे हैं, आप अगर देखें जो इवेंट का जो मोटो है वो है वन और्थ वन फैमिली वन फ्यूचर आप समझें वन और्थ वन फैमिली एन वन फ्यूचर यह बेसिकली है क्या? यह इंडिया की वही फिलोसपी है जो कहत आप समझें इसका मतलब यह हुआ कि हम सब एक परिवार कहें तो यहीं फाइदा होगा कि अगर मेरे पास कुछ जादा है हम आप से बाट ले आप समझें अगर हम सूर्ट एक जगह पे बहुत ज्यादा हिस्से में आता है कहीं पे कमा उसको हम अगर हारनेस करके उसकी और दु इंडिवीज्वल जो कैपासिटी आप अगर अर्थ को तोड़ के चलोगे तो रिसोर्स का बटवारा हो जाता है फिर आपके पास पेट्रोल नहीं है आपके पास कुछ नहीं है आपको वो खरीदना पड़ेगा लेकिन आर्थ को अगर हम एक वन यूनिट देखे और कि ऊवर्जी और सुभाई में ये कि दोनोंफ कर सकते हैं नो साथ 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 पाक्स्तान का सिनेट और सिंद का सिनेट भी तो साथ साथ SRight कर सकता है उसी तरीके से कि पूरी दन्या को अगर एक जिगा कहीं दुनिया के हिस्से में संजादा गाधा वहां पर विजली हर्नेस क विजली बनाओ और ग्रिड ऐसा बनाओ कि पूरी दुनिया को वहां से ऐसा क्यों नहीं हो सकते हैं अगर हम अर्थ को तोड़ के देखेंगे तो आपके पास नहीं है पेट्रोल ना आपके पास वो टेक्निलोजी है कि आप अपनी सूरे से ज्यादा अबिलिटी से इतनी अबि अगर टूटे हुए रहेंगे तो आपको अर्थ का कुछ ही हिस्सा मिला है उसमें जो लिमिटेड रिसोर्से आप वही उप्योग कर सकते हैं और वो उप्योग करने के लिए टेक्नलोजी आपके पास नहीं है अगर आप इसको थोड़ा आगे बढ़ा देंगे रियालिटीज के साथ वो तो सबको एक समाल सूर्य की रोश्णी देता है तो पॉइंट यह कि आप अगर उसको साओधी अरेबिया एफ्रिका यह सब कंट्रीज में बहुत जादा सथन है यहां पर आप प्रोड़क्शन यूनिट लगा हैं यहां से बाटे हैं चुकि यहां अगर देखें साओधी अरेबिया में बहुत जारा मरूस थली है उनक्या नहीं है वहां पर अगर वह लग जाएगा सोलर पैनल और इनर्जी आपको आ जाए बिजली आपको आ जाए तो क्या बुरा है